आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ तो इस question में हमें दिया हुए और strongly heating a blue salt gives a black residue which of the following can be present in the salt तो हम से क्या बोला है कि एक blue salt है हमारे पास जो heat करने पर black residue देता है इन में से कौन सा जो radical है basic radical वो salt में present हो सकता है पहली बात जो हमको पता होने चाहिए कि blue salts के होता है most of the time किसके salt होता है copper के इन में से options हैं उन में से blue salt किसका होता है copper का होता है F2 positive ferrous आयन होता है उसके giant salts होता है और green color के होता है F3 positive ferric आयन के salt होता है वो yellow या brown color के होता है और जो copper our salts होता है CO2 positive के वो blue होता है और जो zincns golds होता है most of the time white होता है तो हमसे बोला है कि एक blue salt है जो black residue देता है तो यह जो reaction है यह reaction है copper sulfate की जो copper sulfate होता है वो एक hydrated crystals होता है जब हम उनको heat करते हैं तो heat करने पर क्या होता है कि पहले तो यह जो copper sulfate है वो अपने five water के जो molecule से वो लूस कर देता है और यह vapors बनके निकल जाते हैं और हमारे पास COSO4 बनता है जो की white color का होता है और के anhydrous COSO4 white color का होता है फिर जब हम इसको further और heat करते हैं तो क्या होता है COO और SO3 gas बन जाती है यह gas निकल जाती है और जो COO form होता है यह black color का होता है तो जब हम जादा heat कर देते हैं यह copper sulfate के crystals को तो फाइनली किसमे चेंच हो जाता है COO black color में ओके तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है कि जो हमारा blue salt था जो black residue दे रहा है वो कौन था copper two positives मारा जो answer है वो क्या हो जाएगा C हो जाएगा Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड के डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट आउट्स 8444 चार्स उपर